दुग्गल साहब हमारे फौज में थे, उन्होंने कहा कि एक सैनिक जब युद्ध करता है और दूसरे की हत्या करता है तो उसमें इमोशन क्रिएट होगा, तो वो तो कर्मा क्रिएट होगा ही। मैं ये बात यहां करनी भूल गया कि जो कर्तव्य है वो इस संसार में सबसे ऊपर है। आप जिस रोल को परमात्मा का काम मान के करेंगे उसमें कर्मा क्रिएट नहीं होता। जो ड्यूटी आपको मिली है, अगर आप व्यापारी हैं और व्यापार धर्म का, व्यापार का कर्तव्य, और कर्तव्य क्या होता है जिसमें आत्मा के संस्कार शामिल हो, और कर्तव्य क्या होता है जब ये मान के काम किया जाए कि मैं उसका काम कर रहा हूं, किसका? परमात्मा का काम कर रहा हूं, तो मैं भाव नहीं आता। आपने मेरी बात पे गौर फरमाया होगा, मैंने कहा कि जब मां भाव आता है कि ये काम मैं कर रहा हूं तो उसका क्या होता है? फल होता है। क्या होता है? क्योंकि आपने बोला ये काम मैं कर रहा हूं, अगर मैं कर रहा हूं तो उस काम की जिम्मेदारी किसकी है? मेरी है। उससे मिलने वाला फल किसका? मेरा है। लेकिन अगर मैं ये कह रहा हूं कि साहब मैं तो उसका काम कर रहा हूं, मैं तो ड्यूटी पे हूं, तो आप मैं भाव में नहीं है, आप तू भाव में है। उसका मतलब उसका फल आपको नहीं मिलता। ये वैसी बात है कि अगर एक ऑफिस में एक अकाउंटेंट को उसके बॉस ने चार काम लिखवाए हैं कि इस इस तरीके से करना है, जो तरीका मैं बता रहा हूं इस तरीके से करना है। अब उसके बाद अगर वो अपने ओनर के हिसाब से वैसा वैसा ही करता है और उसका फल अगर गलत हो जाता है, अकाउंटिंग गलत हो जाती है, तो क्या उसका बॉस उसको फल देने का या डांटने का हकदार है? नहीं है, क्योंकि उस अकाउंटेंट ने वही काम किया जो उसके मालिक ने कहा था। अब फल जो भी हो। ठीक इसी प्रकार से कर्तव्य वो होता है जो परमात्मा के कहे गए रास्ते के अनुसार किया जाता है। और अगर आप इस बोध में कहेंगे कि मैं उसका काम कर रहा हूं, तो उसका फल जो भी हो आपको नहीं मिलेगा। एक सैनिक का कर्तव्य है कि देश की सीमाओं की रक्षा करना, और अगर वो इस बोध के साथ करेगा कि मैं अपनी देश की रक्षा कर रहा हूं, ये मेरी ड्यूटी है, ये मेरा कर्तव्य है, ये मेरी जिम्मेदारी है, तो उसका कोई उसको उसके कर्मा क्रिएट नहीं होंगे। और वो जब तक इस मोड में रहेगा कि अपने देश के लिए जो कर्तव्य उसको मिला मैं उसको निभा रहा हूं, तब तक कर्मा क्रिएट नहीं होगा। हां, अगर वो पर्सनल होके मां भाव में किसी के साथ पर्सनल नफरत निकालेगा, वहां कर्मा क्रिएट होगा। तो ये कर्तव्य और कर्मा का फर्क है जो मैं आपको बताना चाहता था, शायद मिस कर गया। तो जब आप कर्तव्य बोध में रहेंगे, कर्तव्य बोध के पहला नियम यह है कि परमात्मा के दिखाए हुए रास्ते पे चल के अपने कर्तव्य को पूरा करना है और इस बोध में पूरा करना है कि मैं उसका काम कर रहा हूं। ये बात वैसे भी क्लियर हो जाती है कि जब मैं उसका काम कर रहा हूं तो मुझे उसी रस-, उसके हिसाब से काम करना होगा जो मेरा मालिक है, और मेरा मालिक कौन है? वो। तो उसने जो रास्ता दिखाया उस पर रहते हुए अगर आप कोई भी कर्तव्य करेंगे तो कर्मा क्रिएट नहीं होगा। महाभारत में भगवान कृष्ण ने अर्जुन को यही तो कहा था, तो युद्ध कर और ये सोच के कर कि मेरा काम कर रहा है, परमात्मा का काम कर रहा है, कोई कर्मा क्रिएट नहीं होगा। जब अर्जुन महाभारत में खड़ा हुआ था, ये सुनने वाली बात है दो मिनट की। जब अर्जुन अपना रथ लेके खड़ा हुआ, उसने देखा दोनों तरफ सेनाएं खड़ी हैं। उसने भगवान कृष्ण को कहा कि मेरा रथ बीच में ले जाइए। भगवान कृष्ण उनका रथ चला रहे थे और वो रथ लेके बीच में आ गए। तो अर्जुन ने कहा, हे भगवान, ये मेरे शत्रु पक्ष के अंदर वो सब लोग खड़े हैं जिसमें मेरे गुरु, उनके गुरु द्रोणाचार्य थे, वो खड़े हैं शत्रु पक्ष में, मेरे पितामह खड़े हैं, मेरे भाई खड़े हैं, कजन भाई खड़े हैं। मैं अगर इन सबको मार दूं और मार के, इन सबको मार के अगर एक जमीन का टुकड़ा ले लूं तो ये कौन सी बहादुरता है? इसमें तो पाप ही पाप है।